नमस्कार दोस्तों, कई सारे छात्र जो हैं परेशान हैं क्योंकि RRB NTPC Phase 7 और ग्रुप डी का अभी तक एग्जामिनेशन डेट का कोई भी खबर नहीं आया हुआ है। एग्जामिनेशन तो ऑलरेडी दोस्तों ग्रुप डी की अप्रैल में स्टार्ट हो जानी थी और मार्च के एंड तक में ख़त्म हो जानी थी आपकी एनटीपीसी की, लेकिन कोविड के कारण ये स्थगित हो चुका है और अभी तक कोई भी डेट नहीं आया है। लेकिन एक खुशखबरी आई है। जी हाँ दोस्तों, ये रेलवे के द्वारा तो खुशखबरी नहीं है, लेकिन आप जैसा कि अपने सामने देख पा रहे होंगे दोस्तों, तो ये दोस्तों एडमिट कार्ड अनाउंस हो चुका है एसबीआई क्लर्क एग्जामिनेशंस का। हाँ हाँ दोस्तों, एसबीआई क्लर्क जो है दोस्तों उसका ग्यारह तारीख से एग्जामिनेशन स्टार्ट हो चुके हो जाएगा। जैसे कि आप देख पा रहे हैं दस जुलाई से, एक्चुअली दस ग्यारह बारह तेरह, ठीक है, तो दस जुलाई से स्टार्ट हो जाएगा। यानी कि जो एग्जामिनेशंस हैं जो ऑफलाइन सेंटर में होती हैं वो स्टार्ट हो रही हैं। और ये दोस्तों बहुत ही अच्छा संकेत है। क्यों संकेत है? क्योंकि ये जो एग्जामिनेशंस होती हैं दोस्तों ये टीसीएस के आयोन डिजिटल सेंटर में ही होती है और जहां तक जानकारी है इसको भी टीसीएस ही कंडक्ट कराता है, जैसा कि RRB NTPC और ग्रुप डी को भी टीसीएस कराने वाला है। तो टीसीएस ने दोस्तों एग्जामिनेशन लेना शुरू कर दिया है। तो इसमें अब गवर्नमेंट ऐसा कभी भी नहीं बोल सकती कि कोविड का माहौल है या इस तरह की बातें हैं, क्योंकि टीसीएस के ने एग्जामिनेशन शुरू कर दिया है, सेंटर पे एग्जामिनेशन शुरू हो चुके हैं। ये आपके सामने प्रूफ है दोस्तों, एडमिट कार्ड का ऑप्शन आपको मिल रहा है। ये पहला एग्जामिनेशन है जो दोस्तों कोविड के सेकेंड वेव के बाद स्टार्ट हो रहा है। तो आशा करते हैं कि जल्द से जल्द आपका ग्रुप डी और एनटीपीसी भी स्टार्ट हो जाएगा। ऑब्वियस है कि पहले NTPC Phase 7 होगा, उसके बाद ही ग्रुप डी होगा। अब यहाँ पे तो इससे पता चल गया साफ साफ कि एग्जामिनेशन होने में कोई तकलीफ नहीं है, लेकिन गवर्नमेंट का अभी तक कोई भी नोटिफिकेशन नहीं आया है, कोई भी जानकारी नोटिस नहीं दी गई है कि कब से एग्जामिनेशन डेट स्टार्ट होगा। क्योंकि डेट तो जैसे देखिए एसबीआई वालों ने डेट दे दिया कि इतने तारीख से एग्जामिनेशन हो रहा है, एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लो, लेकिन इस तरह का जो नोटिस है वो रेलवे के द्वारा कुछ भी नहीं दिया गया है। और पास में भी ऐसा ही दे-, देखा गया है कि रेलवे जो है चीज़ों को टालते रहता है। इसी को मद्देनज़र रखते हुए दोस्तों आज ट्विटर पे कैंपेन चल रहा है, भारी कैंपेन चल रहा है, और मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि इसमें पार्टिसिपेट करें और ज़्यादा से ज़्यादा ट्वीट करें, ताकि कोशिश करते हैं कि हम लोग वहाँ तक बात पहुँचा सकें। ऑब्वियसली यहाँ पे दोस्तों हम लोग ट्वीट करेंगे जितना से ज़्यादा तो हम लोग ट्रेंड सेक्शन में उतने ऊपर आएंगे, जो कि ऑलरेडी हमें सक्सेस मिल चुकी है आधी कि हम काफ़ी ऊपर आ चुके हैं। अभी जब देखने को मिला था तो थर्ड रैंक पे हम ट्रेंड कर रहे थे, तो अभी दोस्तों अब रैंक कर रहे हैं तो अब ये गवर्नमेंट तक बात पहुंच जाएगी और गवर्नमेंट से जल्द से जल्द नोटिस आना चाहिए। ऐसा बहुत बार देखा गया कि हमने ट्रेंड किया और उसी दिन शाम को नोटिस आ गया, तो आशा कर सकते हैं कि आज शाम को नोटिस आ सकता है। वैसे अब दोस्तों सब कुछ खत्म हो चुका है और एग्जामिनेशन तुरंत से तुरंत स्टार्ट हो जाना चाहिए, और हम सबकी रिक्वेस्ट है गवर्नमेंट से कि जल्दी से जल्दी एग्जामिनेशन स्टार्ट कर दें। बाकी किसी तरह की भी क्वेरी रहती है या कोई भी नोटिस आता है तो हम आपको जरूर से जरूर इन्फॉर्म कर देंगे। बाकी अपनी तैयारी जा, जारी रखिए। इस वीडियो में इतना ही, देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।